नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। 23 मार्च 2023 का ये दिन बहुत लंबे समय तक याद किया जाएगा। आज राहुल गांधी को दो साल की सजा सुनाई है गुजरात की सूरत की एक कोर्ट ने। और ये सजा क्यों सुनाई गई है? क्योंकि 2019 के लोकसभा चुनाव के कैंपेन के समय कर्नाटक में उन्होंने ये कहा था कि ये मोदी सरनेम वाले क्या सभी चोर होते हैं, और इस पर मानहानि के मुकदमे का वो सामना कर रहे थे। लंबी सुनवाई के बाद राहुल गांधी को दो साल की सजा सुना दी गई। हालाँकि सेशन कोर्ट से उनको जमानत मिल गई है, एक महीने का समय मिल गया है कि वो हाई कोर्ट में अपील दायर कर सकते हैं इस सजा के खिलाफ। लेकिन राहुल गांधी की संसद सदस्यता जा सकती है। नंबर दो, वो अगले छह साल के लिए चुनाव लड़ने के अयोग्य घोषित किए जा सकते हैं। इसका मतलब ये है कि राहुल गांधी 2024 का लोकसभा चुनाव नहीं लड़ सकते, राज्यसभा में भी नहीं जा सकते, वो कोई चुनाव नहीं लड़ सकते और किसी सदन के सदस्य नहीं बन सकते। नंबर दो, अगर इमीडिएटली वो जेल की सजा काटने के लिए जेल चले जाएँ, सरेंडर कर दें, तो 2029 से पहले वो पात्रता पा लेंगे लोकसभा चुनाव लड़ने की। इसी समय अगर चले जाते हैं, क्योंकि छह साल पूरे होंगे 2029 में जाकर के। लेकिन अभी अगर वो इस सजा के खिलाफ हाई कोर्ट में जाकर के अपील करते हैं, और अगर हाई कोर्ट ने भी, जो जिला अदालत है सूरत की जिसने दो साल की सजा सुनाई है, उस पर अपनी मोहर लगा दी कि सजा बरकरार रहेगी, उसके बाद अगर वो सुप्रीम कोर्ट गए, और सुप्रीम कोर्ट में भी तत्काल राहत तो मिलती नहीं है, या सुप्रीम कोर्ट इस सजा को रद्द ही कर देगा इसकी भी गारंटी नहीं है, तो इसमें जो समय लगेगा, चार महीने का, छह महीने का, जो भी समय लगना है, वो उतना बढ़ता चला जाएगा 2029 के लिहाज से। मान लिया अब से छह महीने बाद या आठ महीने बाद सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के बाद कहा कि सजा बरकरार रहेगी। तो जब ये जेल जाएंगे उसके दो साल तक ये जेल के भीतर रहेंगे। मान लिया इस समय मार्च चल रहा है, तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अगस्त सितंबर में अगर ये जेल गए तो फिर 2025 के अगस्त में रिहा होंगे या उससे एक दो महीना पहले रिहा हो जाएंगे अगर इनका जेल में आचरण ठीक रहा। और 2025 से लेकर के फिर अगले पाँच छह साल तक ये अयोग्य रहेंगे चुनाव लड़ने के। यानी ऐसी सूरत में ये 2029 का लोकसभा चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे। अभी कुछ ही समय पहले, यानी अब से जब मैं प्रोग्राम में बैठा हूं इससे कुछ समय पहले सोनिया गांधी राहुल गांधी के घर पहुंची थी। और क्यों पहुंची थी? भाई उनका बेटा है, वो नहीं पहुंचेंगी तो और कौन पहुंचेगा? राहुल गांधी के घर के सामने कांग्रेसी भी जुटे हुए हैं जो राहुल गांधी जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं, और जाहिर है नरेंद्र मोदी के खिलाफ, उनकी सरकार के खिलाफ भी नारेबाजी लगा रहे हैं। और ये जो राहुल गांधी को झूठ बोलने की आदत है, ये जो राहुल गांधी को शेखी खोरी करने की आदत है, ये जो पोजीशन का दुरुपयोग करने की आदत है, इसको जिस तरीके से ये कांग्रेस के उनके चापलूस, उनके इर्द गिर्द के कुछ नेता लगातार सराहते हुए आ रहे हैं और राहुल गांधी का बचाव करने के लिए सारे घोड़े दौड़ाते आ रहे हैं, उसी का परिणाम है कि आज राहुल गांधी को दो साल की सजा हो गई है। अगर राहुल गांधी को कोई कांग्रेस के भीतर रोकने टोकने वाला होता तो ये नौबत यहां तक नहीं आती कि आप जनसभाओं को संबोधित कर रहे हैं तो ये समझ लें कि आप किसी के बारे में कुछ भी बोल सकते हैं। चौकीदार चोर है वाले मामले में ये कितना आगे तक चले गए थे, और जब राहुल गांधी जा रहे हैं तो उनके प्रवक्ताओं की क्या हैसियत है कि वो नरेंद्र मोदी को, प्रधानमंत्री को चौकीदार चोर है ना कहें। इसलिए सारी कांग्रेस पगला गई थी 2019 के लोकसभा कैंपेन में। नतीजा क्या निकला वो तो हमारे आपके सबके सामने है, मुझे दोहराने की भी जरूरत नहीं है। ना 2014 में और ना 2019 में लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष का पद कांग्रेस को मिला, क्योंकि देश ने कहा कि आप तो इसके लायक भी नहीं हैं। 2014 में केवल 44 सीटें मिली कांग्रेस को पूरे देश में 543 में से, और 2019 में केवल बावन सीटें। 2019 में तो राहुल गांधी को भी अमेठी से लोगों ने हरा दिया। तो मेरा कहना यह है कि जिसके पास जो पोजीशन होती है, उस पोजीशन का अगर वो व्यक्ति सम्मान नहीं करता है, उस पोजीशन का अगर वो दुरुपयोग करता है, आप राष्ट्रपति को भी नहीं मानेंगे, आप उपराष्ट्रपति को भी नहीं मानेंगे। सेंट्रल हॉल में जब राष्ट्रपति आती हैं या पहले राम रामनाथ कोविंद साहब आते थे, या कोई ऐसा प्रोग्राम है जहाँ ये सब हैं और प्राइम मिनिस्टर वगैरह भी हैं और नेता विपक्ष भी हैं वहाँ पर और राहुल गांधी भी है, आप तब के विजुअल उठा करके देखिए, ये वहाँ भी सीरियसली राष्ट्रपति का अभिभाषण नहीं सुन रहे होते हैं। ये मोबाइल में या तो खोए रहते हैं या किसी और ही दुनिया में और एक गलत सा बुरा सा मुँह बना करके बैठे रहते हैं। अगर आपको इतनी सभ्यता नहीं है, अगर इतने संस्कार नहीं है, और अगर आप राजनीति में अपने आप को ज़बरदस्ती आपकी मम्मी के द्वारा थोपा हुआ महसूस करते हैं, तो फिर आपको राजनीति में रहने की ज़रूरत ही क्या है? राजनीति में आपके मन में किसी के प्रति कुछ भी हो, लेकिन प्रत्यक्ष तौर पर आपको सदाशयता, उदारता, जो हमारा लोकतंत्र है, जो हमारी लोकतांत्रिक परिपाटियाँ हैं, उनका सम्मान करना पड़ता है, दिखाना पड़ता है देश को, पब्लिक को, मतदाताओं को, पक्ष विपक्ष को कि आप इतने परिपक्व हैं और अगर अब ये सब आप नहीं करते हैं तब आपको अपरिपक्व ही माना जाएगा। तब जब आप इस तरह के बयान देते हैं, और पार्लियामेंट में भी ज़्यादा पुरानी बात नहीं है, अभी राष्ट्रपति के अभि, अभिभाषण के बाद जो धन्यवाद प्रस्ताव प्रस्तुत किया था मोदी सरकार ने, उस पर पक्ष विपक्ष के लोगों ने अपने विचार रखे। उसमें एक परंपरा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी या कोई भी प्रधानमंत्री हो, वो विपक्ष के द्वारा उठाए गए मुद्दों का जवाब देते हैं। उससे पहले राहुल गांधी ने अपनी पोजीशन का दुरुपयोग किया। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर अपना पक्ष रखने के बजाय क्या होता है, राष्ट्रपति के अभिभाषण में जो जो मुद्दे उठाए गए हैं, जो जो दावे किए गए हैं सरकार की तरफ से, उन पर आपको टीका टिप्पणी करनी होती है। लेकिन इन्होंने राष्ट्रपति के अभिभाषण पर कुछ नहीं कहा। इन्होंने अपनी पोजीशन का दुरुपयोग करते हुए, उस मिले हुए समय का दुरुपयोग करते हुए 40 मिनट से अधिक समय तक केवल गौतम अडानी पर अपना भाषण केंद्रित रखा और नरेंद्र मोदी पर व्यक्तिगत रूप से आक्षेप किए, वो भी पार्लियामेंट के भीतर, लोकसभा के भीतर। ऐसे ऐसे आरोप नरेंद्र मोदी पर लगाए गए कि 2014 से पहले जैसे गौतम अडानी दुनिया भर के उद्योगपतियों में 119 नंबर पर थे और मोदी के आने के बाद वो नंबर दो पर आ गए। इन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी उनके विमान में उनके साथ किसी समय यात्रा करते थे और अब जब से प्रधानमंत्री बने हैं नरेंद्र मोदी, वो उनके विमान में यात्रा करते हैं, विदेश यात्राओं पर जाते हैं और तमाम तरह के आरोप इन्होंने लगाए थे। उस पर भी ये संसद के भीतर विशेषाधिकार हनन का मामले का सामना कर रहे हैं। उसमें भी इनकी संसद सदस्यता जाने के पूरे पूरे खतरे हैं, क्योंकि स्पीकर के कहने के बावजूद इन्होंने जो कुछ इन्होंने कहा था प्रधानमंत्री के बारे में और गौतम अडानी के मिली भगत के बारे में और फायदा पहुंचाने के बारे में, उसका कोई दस्तावेज ये लोकसभा सचिवालय को प्रस्तुत नहीं कर पाए, जमा नहीं कर पाए। और जो ये मामला था 2019 के कर्नाटक के कोलार में जो इन्होंने कहा था कि ये मोदी सरनेम के जितने लोग होते हैं ये सब चोर क्यों होते हैं, इस पर तो सजा हो गई। और देखिए, जनप्रतिनिधि कानून की धारा जो आठ तीन है, इसके तहत यदि किसी सांसद को दोषी ठहराया जाता है और दो या दो साल से अधिक की सजा होती है तो उसकी सदस्यता रद्द हो जाती है। सजा पूरी होने के बाद, यानी दो साल बाद जब वो रिहा होगा, छह साल तक वो कोई चुनाव नहीं लड़ सकता। यानी अब से आठ साल तक राहुल गांधी कोई चुनाव नहीं लड़ सकते।
2013 से पहले ये जो जनप्रतिनिधि कानून की धारा आठ तीन है, ये आठ चार हुआ करती थी और उसमें ये प्रावधान था कि आपको सजा हुई, मान लिया दो साल की सजा हो गई, तीन साल की सजा हो गई, तो आपकी सदस्यता तब तक रहती थी जब तक कि आप हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में उसकी अपील करें और उस पर सुनवाई हो। अगर वो दोनों कोर्ट आपकी सजा बरकरार रखते हैं तो आपकी सदस्यता चली जाती थी। आप में से बहुत सारे लोगों को याद होगा 2013 में एक अध्यादेश ला करके सुप्रीम कोर्ट ने जो ये आठ चार की धारा रद्द करके आठ तीन की धारा को रखा था, जीवित किया था, उसके खिलाफ मनमोहन सरकार लालू यादव को बचाने के लिए एक अध्यादेश लेकर के आई थी। और उस समय मनमोहन सिंह अमेरिका के दौरे पर थे। Press club of India Delhi में राहुल गांधी पहुंचे और जो अध्यादेश लालू को बचाने के लिए मनमोहन सरकार लेकर के आई थी, उसको इन्होंने इस तरीके से फाड़ करके फेंक दिया और ये कहा कि ये तो इससे भी सख्त कानून बनाया जाना चाहिए, सजा होते ही लोगों की सदस्यता चली जानी चाहिए, वो चाहे सांसद है चाहे विधायक है। अभी हाल के दो प्रकरण मुझे याद आ रहे हैं। एक आजम खान का था जिनको तीन साल की सजा हुई थी और उनकी सदस्यता रद्द हो गई थी, खारिज हो गई थी उसी समय। दूसरी उनके बेटे की, वो भी जैसे ही उसको सजा हुई सदस्यता रद्द हो गई। राहुल गांधी की भी लोकसभा सदस्यता किसी भी समय रद्द होने की सूचना आ जाएगी। यानी ये हाई कोर्ट जाएं, वहां से सजा के खिलाफ स्टे लें, फिर ये सुप्रीम कोर्ट जाएं, वहां से स्टे लें। अगर हाई कोर्ट भी सजा बरकरार रखता है तो तब तक इनकी सदस्यता रहेगी ही, इस बात की कोई गारंटी नहीं है। किसी भी सम, ये लोकसभा स्पीकर के ऊपर है कि वो किस समय इनकी सदस्यता रद्द करने का अपना फैसला सार्वजनिक करते हैं। माना यह जा रहा है कि राहुल गांधी अब संसद सदस्य नहीं है क्योंकि दो साल की इनकी सजा हो चुकी है। अब ये जाकर के आगे क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं वो एक अलग मुद्दा है, लेकिन आप जरा सोचिए, कोई मेंबर ऑफ पार्लियामेंट क्या उसको ये पता नहीं है कि कानून क्या है? कानून संसद बनाती है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनाते हैं। और अगर आप कानून का ही सम्मान नहीं कर रहे हैं, कानून को धता बताते हुए आप हर जनसभा में प्रधानमंत्री से लेकर के और तमाम जो आपकी संस्थाएं हैं, संवैधानिक संस्थाएं हैं, उनका अपमान करते रहते हैं। और इन्होंने छोड़ा किसको है? जुडिशियरी के खिलाफ ये बोलते हैं कि साहब जुडिशियरी स्वतंत्र नहीं रह गई है। मीडिया के खिलाफ ये बोलते हैं, चुनाव आयोग के खिलाफ ये बोल चुके हैं, ईवीएम पर सवाल ये उठा चुके हैं, ईडी और सीबीआई पर ये बोल चुके हैं कि इन पर यकीन नहीं किया जा सकता। IT पर पूरा विपक्ष आरोप लगाता है कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट तो बदले की भावना से कार्य करता है। और बचा क्या है देश में? बस सीधे सीधे ये ये नहीं कह सकते कि इस देश की जनता भी दोषी है क्योंकि वो हमें नहीं चुन रही है, नरेंद्र मोदी को चुन रही है। और जिस तरह का इस समय देश में वातावरण है, जिस तरह की गलत बयानियां हो रही हैं, जिस तरह की मुहिम चल रही है, और विदेशों में भी कुछ ताकतें जिस तरीके से भारत में अस्थिरता का माहौल पैदा करने की कोशिश कर रही हैं, उसमें अगर किसी गैर जिम्मेदार नेता को, और नेता भी कौन, राजीव गांधी और सोनिया गांधी के सुपुत्र, इंदिरा गांधी के पोते, जवाहरलाल नेहरू के नाती, नाना थे ना इनके, तो नाती या जो भी आप रिश्ता कह सकते हैं, वो उस परिवार के राहुल गांधी, जिनसे उनकी मम्मी ये अपेक्षा करती है कि वो आगे चलकर के देश का नेतृत्व करें। वो तो चाहती थी कि 2014 में ये करें, तो वो देश के मतदाताओं ने होने नहीं दिया। नरेंद्र मोदी को लिया है तमाम विरोध के बावजूद और उनको तमाम तरह की गालियां बके जाने के बावजूद इस देश की जनता ने उनको चुना और 2019 में फिर चुना। और अब सिचुएशन ऐसी है कि 2024 में फिर नरेंद्र मोदी के वापस आने के पूरे पूरे आसार बन रहे हैं, क्योंकि जिस तरह का विपक्ष है वो तो पूरी तरीके से बिखरा और छितरा हुआ है। वो एक दूसरे को नेता स्वीकार करने को तैयार नहीं है और राहुल गांधी को तो कोई भी तैयार नहीं है।
और ऊपर से ये दो साल की सजा। अभी तो एक मामले में सजा हुई है, अभी नेशनल हेराल्ड का मामला है। अभी सुशील मोदी ने भी पटना में इसी बयानबाजी पर मुकदमा किया हुआ है। और जरा पता करिए देश भर में इनके खिलाफ मानहानि के कितने केस चल रहे हैं। तो अगर आप प्रधानमंत्री बनने का सपना देखते हैं और फ्रस्ट्रेशन में किसी को कुछ भी कहते हैं, किसी का कुछ भी अपमान करते हैं, देश के प्रधानमंत्री को चोर बताते हैं, चौकीदार चोर है, तब आपको कोई नहीं बचा सकता। आप तब तक ही बचे हुए हैं जब तक कि आपको कोई कोर्ट कचहरी में नहीं घसीट लेता। इस मामले में गुजरात के एक मोदी नाम के ही एमएलए ने इनको कोर्ट में घसीटा और नतीजा हमारे और आपके सामने है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।